हाय एवरीवन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एजुकेशन, लेक्चरर एजुकेशन की प्रिपरेशन की सीरीज़ में एजुकेशन को आगे फर्दर शुरू करते हुए स्टार्ट करेंगे आज का नया टॉपिक। उससे पहले जिन साहिबान और मेरी फ़ीमेल मेंबर्स जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि independent learn education मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है scope of education, के एजुकेशन का scope क्या है। सबसे पहले हम scope वर्ड को पढ़ लेते हैं कि scope का मतलब क्या है। scope का मतलब है रेंज ऑफ समथिंग, यानी कि उसका दायरा कार। आप यूँ भी कह सकते हैं आम अल्फाज में कि दायरा कार कितना है। तो हम अगर एजुकेशन की scope की बात करें तो एजुकेशन का जो scope है बहुत वसी है, क्योंकि कल जो हमने डेफिनेशन में पढ़ा था कि अगर ये लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है तो इसका मतलब है कि जितना एक इंसान की इंसानियत की लाइफ है तो एजुकेशन का scope भी उतना ही है। इसके मुख्तलिफ़ आस्पेक्ट्स के ऊपर हम रोशनी डालेंगे। सबसे पहले फ़िलासफ़ी ऑफ एजुकेशन, कि एजुकेशन को अगर एज ए फ़िलासफ़ी के तौर पर लिया जाए तो हम कहेंगे कि हम इसके अंदर इस चीज़ को डिफ़ाइन करते हैं कि पढ़ने का या एजुकेशन हासिल करने का मकसद क्या है। इसके अंदर हम अपने एम्स, ऑब्जेक्टिव्स और हमारे जो गोल्स हैं उनको हम सेट करेंगे। ठीक है, एम्स, गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स, इसे हम फर्दर किसी वीडियो में डिटेल से बताएंगे। अभी के लिए हम सिर्फ इतना बता देते हैं कि हमारा मकसद क्या है, कि अगर हमने पढ़ना है तो इसका मकसद क्या है, तो वो फ़िलासफ़ी ऑफ एजुकेशन डिफ़ाइन करेगी कि हमने अब एज ए रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न हमारे जो फंक्शंस हैं या हमारे जो मकासिद हैं एजुकेशन हासिल करने के, वो क्या हैं कि अच्छा रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न बनना, दूसरा अपने घर को सपोर्ट करना, इसके अलावा अपने मुल्क को सपोर्ट करना, इस दुनिया में भी सक्सेसफुल होना और एज ए मुस्लिम इस मरने के बाद वाली दुनिया में भी सक्सेसफुल होना। उसके बाद सोशोलॉजी ऑफ एजुकेशन की अगर हम बात करें तो हम अपनी सोसाइटी के प्रॉब्लम्स को या सोसाइटी को देखते हुए एजुकेशन के ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं। अब सोसाइटी हमसे क्या डिमांड करती है?
आप आप लोगों ने सब जो लोग पढ़ाई में, एजुकेशन में इंटरेस्ट रखते हैं या जो लोग देखते हैं, हमारे पास बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज़ आती हैं जिनके अंदर बताया जाता है कि फ़लाँ कल्चर में या फ़लाँ मुल्क के अंदर एजुकेशन का ये मयार है। इसका मतलब है कि वहाँ का जो एजुकेशन है वो उनकी सोसाइटी के मुताबिक है कि उन्होंने अपने ऑब्जेक्टिव्स किस तरह सेट किए हुए हैं। जापान की, चीन की हम जो एग्जांपल्स देते हैं उसमें क्या है कि वहाँ जो एजुकेशन है वो लर्निंग बाय डूइंग बेस है कि वो कर के सीखते हैं। हमारे यहाँ ज़्यादा क्या है, थ्योरेटिकल वर्क है, पढ़ाने पे ज़ोर दिया जाता है। तो सोसाइटी की नीड्स के मुताबिक हम एजुकेशन के अपने प्रोसेस को डिज़ाइन करते हैं। उसके बाद problems and issues of education, जो थर्ड एस्पेक्ट है scope of education का, इसके अंदर हम बहुत से प्रॉब्लम्स जो हम फेस कर रहे हैं उसे हम एजुकेशन से सॉल्व कर सकते हैं। बहुत सारे इश्यूज़ हैं उसे हम एजुकेशन से सॉल्व कर सकते हैं। आजकल जैसे एक मेन हमारा इशू है वो ग्लोबल वार्मिंग का है कि मौसम इस तरह तब्दील हो रहा है कि गर्मियों के अंदर शिद्दत से गर्मी और सर्दियों के अंदर शिद्दत से सर्दी आ रही। इससे पहले इस तरह का मौसम नहीं था। इसका क्या इफ़ेक्ट हो रहे हैं, क्यों हमारे जो ट्रीज़ हैं वो काटे जा रहे हैं जिसकी वजह से इन्वायरमेंट में ये तब्दीलियाँ आ रही हैं। तो प्रॉब्लम्स और इश्यूज़ ऑफ एजुकेशन के अंदर हम इस चीज़ को डिस्कस करते हैं। उसके बाद है गाइडेंस इन एजुकेशन। अब एजुकेशन हर एक सिटीज़न को, हर एक स्टूडेंट को, हर एक चिल्ड्रन को एक गाइडलाइन प्रोवाइड करती है कि उसने किस पाथ पे चलना है, उसने अकॉर्डिंग टू their passion क्या करना है, ठीक है, उसका जिस चीज़ में इंटरेस्ट है उसके मुताबिक उसे कौन सी फील्ड चूज़ करनी चाहिए। तो एजुकेशन स्टूडेंट्स को गाइडेंस भी प्रोवाइड करती है। उसके बाद है एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन एंड सुपरविजन। और जो लोग एडमिनिस्ट्रेशन का और सुपरविजन करना चाहते हैं तो उससे में एजुकेशन किस तरह आपको प्रिपेयर करती है और ट्रेन करती है एक प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेटर और सुपरवाइज़र बनने के लिए, ठीक है। उसके बाद हमारा जो आज का सेकंड टॉपिक है वो है Types of Education. आपने बहुत जगह पढ़ा होगा, ठीक है। हम जो आपके लिए नॉलेज लेकर आते हैं वो ऑथेंटिक और हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। इसके जो कंटेंट है उसके अंदर कोई भी कमी नहीं है। मेरे समझाने में, बताने में कमी हो सकती है, जिसके लिए आप मेरी रहनुमाई कर सकते हैं और करेक्शन के लिए कमेंट्स भी कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह मैं आपके कमेंट्स को वैल्यू देता हुआ इसमें करेक्शन भी करूँगा। ये Types of Education का जो कंटेंट है जो मैंने इसमें इंक्लूड किया है, ये Punjab text book board से लिया गया है। इसके मुताबिक जो हमारे पास Types of Education है, there are basically two types of education, general education और प्रोफेशनल एजुकेशन। बहुत सारी बुक्स में आपको Types of Education की जगह फॉर्मल, नॉन फॉर्मल और इनफॉर्मल एजुकेशन भी मिलेगा, ठीक है, जो कि ठीक नहीं है। जो असल है Types of Education वो ये दो हैं। फिर आगे फर्दर जब हम बात करेंगे तो उसमें मैं आपको बताऊंगा कि फॉर्मल, इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल किस कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। तो there are basically two types of education, general education और प्रोफेशनल एजुकेशन। अब वन बाय वन हम इनको डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले है general education. It is the type which manage in school, colleges and other institutions. General education का कंसेप्ट अगर आपको समझ आ गया है, बिल्कुल सिंपल वर्ड्स में मैंने लिखा हुआ है, इसे मैं उर्दू में भी ट्रांसलेट कर देता हूँ, आपको समझा देता हूँ कि वो एजुकेशन जो हम स्कूल, कॉलेजेस और इसी तरह के दूसरे इंस्टीट्यूशंस में लेते हैं, जैसे कि यूनिवर्सिटी है, वो एक जनरल एजुकेशन है। हमारे according to Pakistan it is divided into three parts, ठीक है, तीन हिस्सों में हमने इसको मज़ीद जनरल एजुकेशन को डिवाइड किया गया है, जिसे सबसे पहला पार्ट है primary and elementary education. Primary में वन से फाइव तक क्लासेस आ जाती हैं, एलिमेंट्री में सिक्स से एट तक। अगर कोई एलिमेंट्री एजुकेशन की बात करता है तो वन से एट तक उसके अंदर एजुकेशन आ जाएगी। उसका जो सेकंड है वो है secondary and higher secondary education. Secondary में आपके नाइन्थ और टेंथ की क्लासेस आ जाएंगी। हायर सेकेंडरी में इंटरमीडिएट भी आप इसे कह सकते हैं, F A, F S C यानी कि एलेवन और ट्वेल्थ क्लास आ जाएगी। उसके बाद है हायर एजुकेशन, थर्ड नंबर पे। हायर एजुकेशन में आपकी फर्दर जो बी एस है या एम एस है, एम एस सी है, एम फिल है, पी एच डी है, ये डिग्री प्रोग्राम्स आ जाएंगे। तो जनरल एजुकेशन में हमारे, मैं एक दफ़ा फिर रिपीट कर देता हूँ कि जनरल एजुकेशन क्या है, जो हम स्कूल कॉलेजेस में लेते हैं और पाकिस्तान में इसको तीन मुख्तलिफ़ हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है। मुख्तलिफ़ ममालिक में, डिफरेंट कंट्रीज़ में हर किसी ने अपने लिहाज से इसको डिवाइड किया हुआ है जनरल एजुकेशन को। उधर ऑक्सफोर्ड में आपको ओ लेवल, ए लेवल और इस तरह स्टैंडर्डाइज सिस्टम मिलेगा। हमारे यहाँ क्लासेस सिस्टम फॉलो किया जाता है। उसके बाद आ गया प्रोफेशनल एजुकेशन। प्रोफेशनल एजुकेशन की अगर हम बात करें तो ये वो एजुकेशन है जो किसी प्रोफेशन में माहिर होने के बाद किसी शख्स को दी जाती है। इसमें आपको उस चीज़ के माहिर बनने के बाद उस चीज़ का आपको सर्टिफिकेट दिया जाता है ताकि आप बाद में इसकी प्रैक्टिस कर सकें। या आम अल्फाज में हम यूँ भी कह सकते हैं कि उन्हें उन स्टूडेंट्स को सर्टिफिकेट या लाइसेंस इशू किया जा सकता है कि वो अपने इस स्टडी की, प्रोफेशनल एजुकेशन की प्रैक्टिस कर सकते हैं बाकायदा तौर पे। इसमें सबसे पहले जो प्रोफेशनल एजुकेशन में हमारे पास है वो मेडिकल की है, जिसमें हम M B B S, B D S और बहुत सारे फिजियोथेरापिस्ट, इस तरह की एजुकेशन आ जाती हैं। यानी कि जो लोग एफ एस सी के बाद एम बी बी एस को चूज़ करते हैं या मैट्रिक के बाद बहुत सारे हमारे डिप्लोमा हैं, ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन है, लैब टेक्नीशियंस हैं, ठीक है, मेडिकल लैब टेक्नीशियंस हैं, तो ये सारे मेडिकल फील्ड में आ जाते हैं। सेकंड नंबर पे इंजीनियरिंग है, जितनी तरह की भी इंजीनियरिंग वो इस प्रोफेशन में आ जाती है, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल इंजीनियरिंग। इसमें डिप्लोमा भी हैं हमारे पास, डिप्लोमा होल्डर्स भी हैं जो तीन साल का प्रोग्राम है, और बैचलर प्रोग्राम भी है जो चार साल है। उसके बाद एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर को भी आप बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं। हमारे पास एग्रीकल्चर की एक बाकायदा फुल फर्निश्ड यूनिवर्सिटियाँ मौजूद हैं, जैसे फैसलाबाद की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, मुल्तान के अंदर नवाज़ शरीफ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, और बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो एग्रीकल्चर की आपको तालीम प्रोवाइड करती हैं। उसके बाद ट्रेड एंड बिज़नेस हैं, कॉमर्स के बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूट हैं, जैसे institute of business administration Sukkur, इसका बड़ा नाम है। इसके अलावा बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर कॉमर्स के अलग से डिपार्टमेंट बनाए गए हैं या अकाउंटिंग एंड फाइनेंस के अलग से डिपार्टमेंट बनाए गए हैं, जहां आपको ट्रेड और बिज़नेस की एजुकेशन दी जाती है। उसके बाद है लॉ, यानी कि जो लोग वकालत या जज की फील्ड में जाना चाहते हैं तो वो एल एल बी के कोर्स करते हैं। पहले तीन साल का हुआ करता था, अब पाँच साल कर दिया गया है इस कोर्स को, तो ये भी प्रोफेशनल डिग्री है। उसके बाद होम इकनॉमिक्स, यह ज़्यादा ख़वातीन के लिए है। उसके बाद है टीचर एजुकेशन, ठीक है। आज से कुछ साल पहले सी टी, पी टी सी इस तरह के कोर्स हुआ करते थे टीचर एजुकेशन के लिए, जो मैट्रिक और एफ ए या एफ एस सी के बाद करवाए जाते थे। अब इन चीज़ों को बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया, क्योंकि एजुकेशन का स्टैंडर्ड दिन ब दिन बढ़ रहा है। अब सी टी या पी टी सी को चेंज करके बी एड बना दिया गया कि आप बैचलर इन एजुकेशन करेंगे, ठीक है। जो लोग अब टीचर बनना चाहते हैं तो उसका जो प्रॉपर डिग्री है वो इनिशियली बी एड है, उसके बाद अगर आपने हायर स्टडीज़ करनी है उसमें तो एम एड और उसके बाद एम फिल है। तो बाकायदा तौर पर अगर कोई शख्स टीचर बनना चाहता है या टीचिंग फील्ड में आना चाहता है तो उसके लिए बी एड डिग्री का होना लाज़मी है, ठीक है।
But in Pakistan unfortunately यहाँ हर शख्स टीचिंग की प्रैक्टिस कर सकता है विदाउट डूइंग बीएड। इसमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी स्टूडेंट्स की हेल्प करती है, वो इसलिए कि हमारे यहाँ बेरोज़गारी बढ़े नहीं, तो उसमें रिलैक्सेशन दे देते हैं कि आपको ड्यूरेशन दे देते हैं। जो लोग एजुकेटर की तैयारी कर रहे हैं और बीएड उनका नहीं है तो उनको पाँच साल का टाइम दे दिया जाता है कि पाँच साल के अंदर आप ये अपनी बीएड की डिग्री कर लें। पहले ये बीएड की जो डिग्री थी वो एक साल की थी, अब ये डेढ़ साल की हो गई है। तो डेढ़ साल की आप ये डिग्री पाँच साल के अंदर करके दे सकते हैं और उसके साथ ही आप टीचर रिक्रूट रिक्रूट हो सकते हैं। तो क्योंकि इस कोर्स के अंदर टीचर एजुकेशन के बीएड एमएड के कोर्स के अंदर आपसे बाकायदा लेसन प्लान प्रिपेयर करवाए जाते हैं, आपसे लेक्चर दिलवाए जाते हैं, जिसकी वजह से आपकी स्टडी में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आ जाती है। लास्ट में आज का जो हमारा पॉइंट है वो कंप्यूटर एंड आईटी। आजकल मल्टीमीडिया का दौर है, कंप्यूटर का दौर है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर की अहमियत से कोई शख्स ना वाकिफ़ नहीं है। तो कंप्यूटर के अंदर बहुत सारे कोर्स हो रहे हैं जिसमें बीसीएस है, आईसीएस है और इसके अलावा बहुत सारे एमफिल प्रोग्राम है, पीएचडी प्रोग्राम है और बहुत सारे छोटे कोर्सेज़ इसमें कराए जा रहे हैं, जैसे अडोब शॉप रीडर है, बुक बाइंडिंग या बुक रीडिंग है, पब्लिशिंग है, टेक्सटिंग है, थीसिस राइटिंग है। तो बहुत सारा काम है जो कंप्यूटर और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मदद से किया जाता है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching. हम ख़त्म करते हैं अपने मोटो के साथ, learn and lead the world independently. Subscribe my channel, like, share and press the bell icon. Follow me on Facebook page. Thank you for watching. My best wishes will all, my best wishes with you. Thank you.